इस वीडियो में हम एक और equation of motion के बारे में पढ़ने वाले हैं और हमें यहाँ पे दिया हुआ एक फाइटर प्लेन और ये फाइटर प्लेन कैसे टेक ऑफ करता है ये हम आपको बताने वाले हैं। तो ये एक शिप है जो कि समुद्र में है और ये फाइटर प्लेन इस शिप से टेक ऑफ करने वाला है। इस डायरेक्शन में कहीं इसकी velocity होगी, फाइनल velocity. तो ये होता कैसे है कि ये शिप पे एक गुलेल जैसा यंत्र लगा होता है जो कि इस प्लेन को पकड़ के एक्सेलरेट करता है और हवा में फेंक देता है यहाँ पे। और ये जो रनवे है, ये गुलेल की पूरी लंबाई ये हमें दी हुई है। ये रनवे की लंबाई लिख लेते हैं, runway length this is equal to 80 metres. और हमें ये दिया हुआ है कि ये जो प्लेन है जब ये छोड़ता है, जब इसे छोड़ा जाता है हवा में, तो इसकी velocity हो जाती है 288 मीटर पर सेकेंड, यानी कि फाइनल velocity, सॉरी ये होती है 288 किलोमीटर पर आवर, 288 किलोमीटर पर आवर। और जाहिर सी बात है कि इसकी इनिशियल velocity तो ज़ीरो होगी, क्योंकि जब ये स्टार्ट कर रहा था तो इसकी velocity तो कुछ थी ही नहीं। तो वी आई भी लिख लेते हैं, V I is equal to zero kilometre per hour. और फिर हमें निकालना यह है कि इस पूरी दूरी में प्लेन कितना एक्सेलरेट की होगी, कितना एक्सेलरेशन हो गया होगा प्लेन में और उसके पायलट को कितना झेलना पड़ रहा होगा, ये हमें निकालना है। तो सबसे पहले चीज़ ये कि मुझे यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट है या फिर रनवे का लेंथ वो दिया हुआ है मीटर में, और यहाँ पे जो यूनिट है velocity की वो है किलोमीटर पर आवर में। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा कि मैं इस किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर दूंगा। तो आइए सबसे पहले ये करते हैं। ये velocity दी हुई है हमें 288 किलोमीटर पर आवर, और अब क्योंकि किलोमीटर लिखा है न्यूमरेटर में तो हम इसे लिखेंगे डिनोमिनेटर में यहाँ पे 1 किलोमीटर, और एक किलोमीटर में होता है कितने मीटर्स, होते हैं 1000 मीटर्स, और यहाँ किलोमीटर से किलोमीटर कट जाएगा और हमारे पास आ जाएगा ये मीटर पर आवर। और इसी तरह अब हम आर को सेकंड्स में कन्वर्ट कर लेंगे। तो अगर आर को हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ आर डिनोमिनेटर में, यहाँ पे हम लिख लेंगे 1 आर न्यूमरेटर में, और फिर इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा कितना, एक आर में कितने सेकंड्स होते हैं, 3600 सेकेंड, और यहाँ आर से आर कट जाएगा। और ये चीज़ जो है जाहिर सी बात इसलिए है क्योंकि अगर आप एक घंटे में कुछ किलोमीटर जा रहे हैं तो आप एक घंटे में उससे ज़्यादा मीटर्स जाएंगे, इसलिए हमने 1000 मीटर को न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई किया है। और अगर आप कुछ किलोमीटर जा रहे हैं एक घंटे में तो आप उससे बहुत कम किलोमीटर जाएंगे एक सेकंड में, और इसलिए हमने यहाँ पे सेकंड्स को डिवाइड किया है नीचे डिनोमिनेटर में। तो आइए अब इसे सॉल्व करते हैं। तो अगर आप इसे सॉल्व कीजिएगा, जो कि हमने पहले से कर रखा है ताकि आपको समय बर्बाद नहीं करना पड़े, तो आपको आएगा 80 मीटर पर सेकेंड, 80। तो आपकी फाइनल velocity हो जाएगी 80 मीटर पर सेकेंड, और ये है आपकी फाइनल velocity. और इनिशियल velocity तो खैर दी हुई है 0 किलोमीटर पर आवर, जिसको कि आप अगर मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कीजिएगा तो भी आपको आएगा 0 मीटर पर सेकेंड।
तो इसे भी यहाँ पे लिख लेते हैं ज़ीरो मीटर पर सेकेंड। तो आइए अब सॉल्व करते हैं हम एक्सेलरेशन के लिए। तो हमें क्या पता है कि हमें पता है डिस्प्लेसमेंट एस, हमें फाइनल velocity पता है और इनिशियल velocity पता है, और निकालनी है एक्सेलरेशन। तो देखिए एक्सेलरेशन का तो फॉर्मूले में डिस्प्लेसमेंट आता नहीं है, हमने अभी तक कोई फॉर्मूला निकाला है नहीं। तो हम क्या करेंगे कि जो हम जानते हैं उससे शुरुआत करते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट हमने आपको कहा था is equal to V average, V average into delta T, into delta T, है ना। और वी एवरेज के बारे में हमने क्या कहा था कि वी एवरेज होता है average of initial velocity and final velocity, V initial plus V final by two. और ये हमेशा सही आपको नहीं बताया था, ये बताया था कि ये तभी आप लगाइएगा जब आपकी एक्सेलरेशन कांस्टेंट हो। और इस सवाल में हम ये मान रहे हैं कि ये जो एक्सेलरेशन दे रही है ये गुलेल, ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन दे रही है, तो हम ये लगा सकते हैं। तो अब हमें डेल्टा टी पता करना और अगर डेल्टा टी हम डाल देंगे तो हमें डिस्प्लेसमेंट भी आ जाएगा और देखते हैं उससे एक्सेलरेशन आ सकता है या नहीं आ सकता है। लेकिन डेल्टा टी या फिर ड्यूरेशन ऑफ टाइम ये तो हमें पता है ही नहीं कि कितना समय लग रहा है प्लेन को 0 से 80 मीटर पर सेकेंड की velocity हासिल करने में। अगर मेरे पास एक्सेलरेशन दिया होता ना तो मैं ये निकाल सकता था। अगर मान लीजिए एक्सेलरेशन होता 10 मीटर पर सेकेंड प्रति सेकेंड, तो मुझे पता होता कि प्रति सेकेंड 10 मीटर पर सेकेंड से velocity बढ़ रही है, यानी कि 8 सेकेंड बाद ये velocity होगी प्लेन की। लेकिन एक्सेलरेशन तो खैर निकालना ही है हमें। तो आइए एक्सेलरेशन का फॉर्मूला देखते हैं, एक्सेलरेशन की डेफिनेशन से जो कि आया है। तो हमें पता है कि acceleration is equal to change in velocity by change in time. अब यहां से हम चेंज इन टाइम निकाल लेंगे, दोनों साइड डेल्टा टी से मल्टीप्लाई कर देते हैं और फिर दोनों साइड एक्सेलरेशन से डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ क्या होगा, यहाँ डेल्टा डेल्टा टी कट जाएगा और यहाँ पे ए ए कट जाएगा और हमारे पास आएगा delta T is equal to delta V by A, change in velocity by acceleration. और चेंज इन velocity को हम लिख सकते हैं V final minus V initial this by acceleration. अब इसी को हम यहां पे लाके लिख देते हैं, तो हमारा डेल्टा टी क्या हो जाएगा, V final minus V initial divided by acceleration A. तो आइए थोड़ी सी जगह बना के इसको सॉल्व करते हैं और तो ये हमें दे देगा डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू, अब ये देखिए ये आपको मैथ से पता होगा कि ये a plus b into a minus b का फॉर्म है और इसे सॉल्व करने पे क्या आता है, a square minus b square. तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। इसे अगर हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा V final का होल स्क्वायर, वी फाइनल का whole square minus V initial का होल स्क्वायर, वी फाइनल का whole square minus V initial का whole square divided by two into acceleration. और देखिए ये जो इक्वेशन हमारे पास आई है, इस इक्वेशन में टाइम कहीं भी नहीं दिया हुआ है। हमारे पास डिस्प्लेसमेंट है, फाइनल velocity है, इनिशियल velocity है और एक्सेलरेशन तो हमें निकालना ही है। अब किन्हीं किन्हीं किताबों में आपको यही फॉर्मूला जो है अलग तरीके से लिखा हुआ मिलेगा। पहले तो टू ए को एक साइड पे ले आएंगे और यहाँ पे लिखेंगे टू इंटू ए, और ये जो ए है ये एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड होगा, और फिर होगा टू ए इंटू एस, और यहाँ पे एस भी होगा डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड, और ये बराबर होगा final velocity. Final velocity V F से यहाँ पे हमने लिखी थी, और आपको कहीं लिखा होगा वी से, वी भी होगा फाइनल velocity का मैग्नीट्यूड, माइनस इनिशियल velocity को लिखा होगा यू से वी आई के जगह पे, और ये होगा इनिशियल velocity का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। तो इस तरह से लिखा होगा आपका फॉर्मूला। और ये जो है इक्वेशन, ये इस पर्टिकुलर सिचुएशन में सही भी है क्योंकि हम एक ही डायरेक्शन में Motion कर रहे हैं, एक ही लाइन पे आगे बढ़ते जा रहे हैं। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, अब अपनी वैल्यूज डालते हैं और, अ, एक्सेलरेशन को निकालने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू एस से दोनों साइड डिवाइड कर देंगे ताकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक्सेलरेशन आ जाए एक साइड में। तो acceleration is equal to V square minus U square by two into S, और थोड़ी सी जगह बना लेते हैं इसे सॉल्व करने के लिए। तो हमारे पास फाइनल velocity दी हुई है 80 मीटर पर सेकेंड, और इसका स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, माइनस इनिशियल velocity तो ज़ीरो है तो इसे तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं, और इसे डिवाइड करना है हमें टू इंटू डिस्प्लेसमेंट से, डिस्प्लेसमेंट है 80 मीटर्स का। तो अब इसे हम खोलते हैं तो देखते हैं हमारे पास क्या आता है। तो हमारे पास आ जाएगा, इसे मैं यहाँ लिख लेता हूँ ताकि हमें आसानी मिले, ये थी एक्सेलरेशन। तो acceleration is equal to 80 into eighty into metre square by second square, और डिवाइड बाई नीचे है टू इंटू एटी, और यूनिट है मीटर का, तो वन बाई मीटर। तो यहाँ 80 से 80 कट जाएगा और 2 एक 80 को काट देगा 40, और यहाँ मीटर एक मीटर को काट देगा। तो हमारे पास फाइनली बचेगा acceleration is equal to 40 metre per second square. अब ये देखिए, इसे अगर आप ध्यान से देखिएगा तो ये है 40 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अगर आप अभी कहीं से कूदते हैं, ठीक है, अगर आप चेयर पे खड़े होकर नीचे कूदें तो आपकी जो एक्सेलरेशन होगी वो होगी जी, और वो होती है 10 metre per second square approx. और इस इंसान की एक्सेलरेशन जो है उससे 4 गुना ज़्यादा है, 4 गुना। तो आप सोच सकते हैं उसे कितना ज़्यादा एक्सेलरेशन मिल रहा होगा। तो इतना ही एक्सेलरेशन झेलना पड़ता है एक फाइटर प्लेन के पायलट को, और इसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रेनिंग दी जाती होगी मेरे ख्याल से। तो हमने ये डिराइव किया ये वाला फॉर्मूला, ठीक है, और इसे हम लिख सकते हैं ऐसे भी two A S is equal to V square minus U square.